Hello दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे सैपटेक technical analysis में। आज हम तीन स्टॉकों की analysis करेंगे जो आने वाले वन वीक से लेकर के दो वीक तक इम्पोर्टेंट होगा ये सारे लेवल analysis. उससे पहले अगर अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर करें। और जो भी मेरी analysis होती है only for educational learning purpose है, ना कि ट्रेडिंग पर्पस है। ट्रेड करने से पहले जरूर स्टडी analysis कर लें, क्योंकि दिए हुए लेवल पे अगर आप कोई भी ट्रेडिंग डिसीजन लेते हैं तो उसमें हमारी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। उस कौन कौन से स्टॉक होंगे उनमें से सबसे पहले रिलायंस इंडस्ट्री होगा, सेकेंड एस बी आई और third I C I C I bank. और मेरी कोशिश रहेगी कि ये आज का क्लोजिंग बहुत ही इम्पोर्टेंट है आने वाले आने वाले दस दिन के ट्रेड को डिसाइड करने के लिए। तो कोशिश रहेगी कि आने वाले दस दिन के अंदर में सारे स्टॉकों की, एफ एंड ओ के सारे स्टॉकों की analysis करने की कोशिश की जाएगी या Nifty फिफ्टी के सारे स्टॉकों की analysis की जाएगी। तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होगा, इस वीडियो को पूरा देखने की कोशिश कीजिएगा क्योंकि लेवल का गेम है, लेवल इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले हम चल के देख रहे हैं रिलायंस का। तो रिलायंस का एक इम्पोर्टेंट लेवल है कल के लिए तेरह सौ चालीस के ऊपर जैसे चलेगा तो तेरह सौ बयालीस रुपये, याद रखें तेरह सौ बयालीस रुपये, thirteen hundred forty two point forty हाँ thirteen hundred forty two rupees एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है। उसके ऊपर क्लोजिंग हो जाएगा तो नेक्स्ट Target इसका तेरह सौ अस्सी और चौदह सौ सत्रह का जो हाई है वहां तक भी जा सकता है और उसके ऊपर भी जा सकता है। तो कुल मिलाकर के थर्टीन हंड्रेड फोर्टी टू एक इम्पोर्टेंट लेवल होगा और नीचे का एक इम्पोर्टेंट लेवल होगा तेरह सौ पंद्रह रुपये का, तेरह सौ तेरह सौ पाँच रुपये का, तेरह सौ पाँच तेरह सौ चार रुपये का लेवल बिल्कुल भी नहीं टूटना चाहिए। अगर इसके इस लेवल के नीचे जाएगा तो बारह सौ छियासठ और बारह सौ अट्ठाईस तक के Target देखे जा सकते हैं। तो बिल्कुल सही सुना आपने, तेरह सौ चार रुपये नीचे के लेवल हो गया, नीचे टूटेगा तो हम बारह सौ छियासठ और बारह सौ अट्ठाईस तक के Target देख सकते हैं और उसके नीचे भी जा सकते हैं। तो ये एज फॉर my analysis पहले ये अप ट्रेंड को कोशिश करेगा, अप ट्रेंड तेरह सौ बयालीस को तोड़ के तेरह सौ अस्सी और चौदह सौ सत्रह और उसके ऊपर के लेवल को छू करके पूरे महीने का रेंज में बता रहा हूँ कि आने वाले दो हफ्ते में ये ऊपर के डायरेक्शन में रहेगा, फिर से ये नीचे आएगा और तेरह सौ चार रुपये के लेवल को जैसे ही तोड़ेगा, तेरह सौ चार याद रखना आप, पूरे महीने का ये लेवल होगा, तेरह सौ चार को जैसे ही हम तोड़ेंगे अच्छा खासा बारह सौ तीस के तरफ चलने की कोशिश करेगा। तो सबसे पहले ऊपर जाएगा फिर नीचे जाएगा। तो आप इससे डिसाइड कर सकते हैं कि मार्केट कैसे रहने वाला है। अब रही बात एस बी आई का, और कल का लेवल आपने देख लिया, और ये लेवल इम्पोर्टेंट है पूरे महीने का और पूरे दस दिन का। इम्पोर्टेंट नज़र भिरा के रखना है कि अगले दस दिन किस लेवल को छूता है। मेरा मानना है कि सबसे पहले ऊपर के डायरेक्शन में जाएगा। मैंने दो दिन पहले भी हिंट किया था कि ये रिलायंस पे ध्यान रखना है, निचले लेवल पे बाई करना है और ऊपर के Target को तोड़ते ही हम ऊपर के साइड में जाएंगे। तो कल डिसाइड डिसाइड करेगा और निन्यानवे परसेंट चांस है कि तेरह सौ बयालीस के ऊपर क्लोजिंग देगा तो हम अप ट्रेंड की तरफ जाएंगे, और दस परसेंट चांस है कि तेरह सौ चार को तोड़ेगा तो सबसे पहले हम नीचे के डायरेक्शन में तय करेंगे, फिर ऊपर की तरफ जाएंगे। तो ये कल कल का इम्पोर्टेंट सेशन होने वाला है। कल ध्यान लगा के रखना है कि ये रिलायंस पहले डाउन साइड के मंजिल को तोड़ता है या अप साइड के मंजिल को। सेम कहानी एस बी आई का है। एस बी आई का जो लेवल है कल के लिए तेरह सौ अट्ठाईस का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है मंथली, और उस Target को आने वाले इस महीने में, जून के महीने में छूने की कोशिश करेगा। और ऊपर जो लेवल होगा तीन सौ सॉरी तीन सौ अट्ठाईस रुपये, हाँ तीन सौ बासठ रुपये पचास पैसे, तीन सौ बासठ रुपये पचास पैसा इम्पोर्टेंट लेवल है। इसके ऊपर तोड़ेगा तो ही हम अपसाइड के तरफ जाएंगे, और उस केस में तीन सौ सतहत्तर और तीन सौ अस्सी रुपये का Target हो सकते हैं। लेकिन तीन सौ बासठ रुपये पचास पैसे स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस हैंडल होगा, लेकिन नीचे तीन सौ सैंतालीस रुपये पंद्रह पैसे इम्पोर्टेंट लेवल है। तो ध्यान रखना है कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में तीन सौ सैंतालीस रुपये के लेवल को तोड़ता है या तीन सौ तिरसठ रुपये के लेवल को तोड़ता है। सबसे पहले मेरा जो व्यू है कि ऊपर जाएगा, फिर से ये तीन सौ बासठ तिरसठ को नहीं तोड़ेगा। अगर तोड़ता है किसी भी पॉजिटिव न्यूज़ के कारण, अभी गवर्नमेंट का गठन हो रहा है तो तो कहीं ना कहीं बाज़ार ऊपर की तरफ सरप्राइज मूवमेंट दे रहा है, तो ये मूवमेंट ये देखना है कि एस बी आई तीन सौ तिरसठ के लेवल को तोड़ेगा तो सबसे पहले ऊपर जाएगा, फिर नीचे की डायरेक्शन, जैसे रिलायंस का हमने लेवल analysis करना है किया मैंने, तो तीन सौ सैंतालीस रुपये और तीन सौ बासठ रुपये ये याद रखना है।
तीसरा स्टॉक है I C I C I bank. I C I C I bank का भी सेम लेवल है और आप लेवल देखते जाइए, इंट्राडे का भी लेवल इसमें शेयर किया जा रहा है और जो भी मेरा व्यू है only for educational learning purpose से। अब इसका भी एक लेवल ये भी बीच में सेंटर में खड़ा हो चुका है, तीन सौ उन्नीस रुपये साठ पैसे। तीन सौ उन्नीस रुपये का लेवल के नीचे जाएगा तो ये अच्छा खासा नीचे जा सकता है। चार सौ सॉरी तीन चार सौ उन्नीस रुपये के लेवल को जैसे ही तोड़ेगा तो चार सौ रुपये की तरफ जाएगा और अगर तीन सौ चालीस रुपये के लेवल को तोड़ता है तो ये ऊपर के तरफ चार सौ अंठावन रुपये की तरफ जा सकता है। तो एज फॉर my view तीन सौ चालीस रुपये और तीन सौ उन्नीस रुपये के बीच में कंसोलिडेशन देखा जाएगा और आने वाले वीक में जिस लेवल को तोड़ेगा उस डायरेक्शन में जाएगा। तो ये रहा analysis फॉर मंथली और वीकली और दस दिन का ट्रेंड इन तीनों स्टॉकों का। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो और भी सारे स्टॉकों को लेकर के इसी तरीके से आने वाले दस दिन का ट्रेडिंग रेंज किधर रहेगा और कौन सा लेवल इंपॉर्टेंट रहेगा ऊपर की तरफ और नीचे की तरफ। तो अगर आपको ये analysis अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर करें और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें। और जो भी मेरा व्यू है only for educational learning purpose है, ना कि ट्रेडिंग पर्पस है। ट्रेड करने से पहले जरूर स्टडी analysis कर लें। Thanks for watching this video. Okay, bye.